प्रिय दर्शकों नमस्कार। वंदे उत्कल जननी, आप सभी को उत्कल दिवस के पावन अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएं। आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। उत्कल दिवस के अवसर पर राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा ओडिशा के महान नेताओं को श्रद्धांजलि अर्पित। RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने कर्मी समूह को संबोधित करते हुए कहा, हमारा मस्तिष्क हमारी सबसे बड़ी संपत्ति है, बाधाओं के बजाय इसे मौकों को तलाशना सिखाएं। और पद्मश्री पुरस्कार विजेता professor doctor Prokar Dasgupta SAIL Rourkela Ispat Sanyantra द्वारा सम्मानित। जीवन में खुशी सफलता से अधिक महत्वपूर्ण है, प्रोफेसर डॉक्टर प्रोकर दासगुप्ता। अब समाचार विस्तार से। राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP 1 अप्रैल को पूरे राज्य के साथ मिलकर उत्कल दिवस का पालन किया। RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक, कार्यपालक निदेशक खान श्री ए के कुंडू, कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन पी के सतपति, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी सामग्री प्रबंधन एवं विपणन Shri C R Mahapatra, CMO प्रभारी चिकित्सा डॉक्टर बी के होता, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया ने स्टील प्लांट के अन्य वरिष्ठ अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ महान नेताओं और देशभक्तों की प्रतिमाओं पर पुष्पांजलि अर्पित की। श्री भौमिक ने इस शुभ अवसर पर उत्कल मणि गोपबंधु दास, कलिंग वीर बीजू पटनायक, उत्कल गौरव मधुसूदन दास और शहीद बिरसा मुंडा की प्रतिमाओं का माल्यार्पण किया। उत्कल दिवस उड़ीसा के लोगों के दिलों के बहुत करीब है। उत्कल मणि गोपबंधु दास, उत्कल गौरव मधुसूदन दास, महाराजा कृष्णचंद्र गजपति, फकीर मोहन सेनापति और राज्य की कई अन्य प्रतिष्ठित हस्तियों जैसे महान नेताओं के अथक प्रयासों ने 1 अप्रैल 1936 को भारतीय संघ के एक अलग राज्य के रूप में ओडिशा के गठन को आकार दिया। इसे भाषाई आधार पर मद्रास प्रेसिडेंसी से कोरापुट और गंजाम सहित बिहार एवं ओडिशा प्रांत से कुछ हिस्सों को लेकर बनाया गया था। उत्कल दिवस न केवल पूरे राज्य में बल्कि विश्व में कई कोनों में भी संस्थापक के श्रद्धांजलि स्वरूप और ओडिशा के लोगों की आकांक्षाओं की प्राप्ति के रूप में पालन किया जाता है।
राउरकेला SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने 1 अप्रैल 2022 को गोपबंधु ऑडिटोरियम में आयोजित वार्षिक निष्पादन समीक्षा और पुरस्कार वितरण समारोह के अवसर पर प्लांट के वरिष्ठ अधिकारियों और कर्मचारियों की एक विशाल सभा को संबोधित करते हुए कहा, हमारा मस्तिष्क हमारी सबसे बड़ी संपत्ति है। बाधाओं के बजाय इसे मौकों को तलाशना सिखाएं। RSP कर्मी समूह के योद्धा जैसी भावनाओं की सराहना करते हुए निदेशक प्रभारी ने कहा कि यह प्लांट को वर्ष 2021-22 में कोविड 19 महामारी की दूसरी और तीसरी लहर के बावजूद रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन के साथ समाप्त करने में मदद की और RSP को SAIL का सर्वश्रेष्ठ एकत्रित स्टील प्लांट बनाया। हॉट मेटल क्रूड स्टील बिक्री योग्य स्टील के उत्पादन में हासिल किए गए कीर्तिमान का उल्लेख करते हुए श्री भौमिक ने उत्पादन यूनिटों और सेवा यूनिटों के प्रयासों की सराहना की, जिन्होंने मिलकर कार्य किया और इस सफलता की कहानियों को रचने में उत्पादन यूनिटों की मदद की। हमने सपने देखे, हमने लक्ष्य निर्धारित किए, हमने पूरी प्रतिबद्धता के साथ कड़ी मेहनत की और हमने हासिल किया। हमारा अगला सपना राउरकेला इस्पात संयंत्र को सर्वश्रेष्ठ एकत्रित इस्पात संयंत्र के लिए प्रधानमंत्री की ट्रॉफी जीतते देखना है। यह साध्य है और हमें इस सपने को साकार करना है। निदेशक प्रभारी ने सुरक्षा, सतत विकास, नए बाजारों की टैपिंग, उत्पादन की मात्रा में वृद्धि और मूल वर्धित उत्पादों एवं मूल संसाधन उपयोग के माध्यम से बिक्री में सुधार जैसे अत्यंत महत्वपूर्ण मुद्दों को भी छुआ। SAIL के विजन 2030 रोड मैप और उत्पादन लक्ष्यों का उल्लेख करते हुए श्री भौमिक ने नई परियोजनाओं में तेजी लाने की आवश्यकता पर बल दिया ताकि RSP अपनी पूरी क्षमता तक पहुंच सके। अपने समापन भाषण में निदेशक प्रभारी ने कहा कि आगे का मार्ग कठिन होने वाला है। हम अपने आप में विश्वास के साथ एक साथ कार्य करने की हमारी क्षमता में विश्वास और अपनी दृष्टि में विश्वास के साथ अपना यात्रा जारी रखेंगे। आइए हम RSP के सिद्धांत को आत्मसात करें और इसके ब्रांड एम्बेसडर बनें। प्रारंभ में निदेशक प्रभारी ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। उनके साथ कार्यपालक निदेशक वर्ग श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं के अतिरिक्त भार के साथ कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के सतपति मौजूद थे। कार्यक्रम की शुरुआत वंदे उत्कल जननी के मधुर गायन के साथ हुई।
श्री एस आर सूर्यवंशी ने 2021-22 में प्लांट के निष्पादन पर एक प्रस्तुतिकरण किया और कई क्षेत्रों में RSP की सराहनीय उपलब्धियों पर विस्तार से बताया। निदेशक प्रभारी ने अन्य गणमान्यों के साथ व्यक्तिगत कर्मचारियों, टीमों और विभागों को उनके उत्कृष्ट निष्पादन के लिए पुरस्कार प्रदान किए। ब्लास्ट फर्नेस विभाग ने अपने शानदार निष्पादन के लिए champion of the year trophy जीती, जबकि प्लेट मिल उप विजेता रही। श्री अतनु भौमिक ने इस अवसर पर वार्षिक व्यापार योजना पुस्तिका का भी विमोचन किया। मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी मेंटेनेंस और अध्यक्ष आयोजन समिति श्री सैबल चक्रवर्ती ने सभा का स्वागत किया, जबकि मुख्य महाप्रबंधक सेवा श्री नरेश कुमार ने धन्यवाद ज्ञापित किया। महाप्रबंधक गुणवत्ता श्री आतिश चंद्र सरकार ने पुरस्कार वितरण समारोह का संचालन किया। प्रबंधक आरसीएल सुश्री खुशबू मिश्रा और सहायक प्रबंधक एसपीपी श्री शम्स गजाली ने संयुक्त रूप से कार्यक्रम का संचालन किया। विशेष रूप से यह भव्य वार्षिक आयोजन पिछले वित्तीय वर्ष में स्टील प्लांट की उपलब्धियों पर जश्न मनाता है, व्यक्तिगत कर्मचारियों और विभागों को उनके योगदान के लिए पुरस्कृत करता है और नई वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए लक्ष्य निर्धारित करता है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP द्वारा 31 मार्च 2022 को प्रोफेसर डॉक्टर प्रोकर दासगुप्ता RSP परिवार के सपूत और प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार विजेता 2022 के प्राप्तकर्ता को सम्मानित करने के लिए एक भव्य सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। समारोह का आयोजन आईपीजी और सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के सभागार में किया गया, जिसमें राउरकेला के विभिन्न स्कूलों के लगभग 200 छात्रों और शिक्षकों ने RSP के वरिष्ठ अधिकारियों, युवा अधिकारियों, डॉक्टरों और पैरामेडिक्स के साथ भाग लिया। निदेशक प्रभारी SAIL RSP श्री अतनु भौमिक कार्यक्रम के मुख्य अतिथि थे। अन्य गणमान्यों में कार्यपालक निदेशक खान श्री ए के कुंडू, कार्यपालक निदेशक संकार्य Shri S R Suryavanshi, ED works कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री ए के प्रधान और कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के सतपति थे। श्री अतनु भौमिक ने प्रोफेसर दासगुप्ता को स्मृति चिन्ह और उत्तरीय देकर सम्मानित किया, जिसके बाद दर्शकों ने खड़े होकर तालियों के साथ अपना सम्मान जताया। इस अवसर पर बोलते हुए प्रोफेसर डॉक्टर प्रोकर दासगुप्ता ने राउरकेला, उनके परिवार, दोस्तों और अपने स्कूल के सभी शिक्षकों से जुड़ी अपनी बचपन की यादों को साझा किया और कहा कि राउरकेला वासी होने पर उन्हें काफ़ी गर्व महसूस होता है। उन्होंने कहा, राउरकेला ने मुझे जीवन में आगे बढ़ने का साहस, शक्ति और परिस्थिति अनुसार ढलने का कला दिया है। इस्पात शहर की हरियाली की सराहना करते हुए उन्होंने विस्तार से बताया कि कैसे शहर युवा दिमाग को अपनी आंतरिक क्षमता की पहचान करने और अपनी पसंद के क्षेत्र में उत्कृष्टता प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करता है।
प्रोफेसर दासगुप्ता ने जिज्ञासु छात्रों के साथ स्पष्ट संवाद सत्र के दौरान दर्शकों को मंत्रमुग्ध और प्रेरित किया, जिन्होंने उनसे संतुलित और केंद्रित जीवन प्राप्त करने के तरीके से लेकर कैंसर के उपचार की पेचीदगियों और एक अच्छे डॉक्टरों के लक्षणों से संबंधित प्रश्नों पूछे। प्रसिद्ध कहावत, दर्द अपरिहार्य है लेकिन दुख वैकल्पिक है, का हवाला देते हुए प्रोफेसर दासगुप्ता ने छात्रों को अपने जुनून का पीछा करने और लक्ष्य तक पहुंचने के लिए हर संभव प्रयास और त्याग की करने की सराहना की। सफलता के बारे में एक और अन्य प्रश्न का उत्तर देते हुए डॉक्टर दासगुप्ता ने कहा कि खुशी हमेशा सफलता से ऊपर होती है। चिकित्सा की दुनिया में नाम कमाने वाले इस्पात शहर के होनहार सपूत तथा अपने स्कूल के साथी का स्वागत करते हुए श्री अतनु भौमिक ने कहा, राउरकेला कई युवाओं को सम्मानित करने के लिए प्रसिद्ध है, जिन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विविध क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। छात्रों को छात्र करियर से ही भविष्य के लिए एक मजबूत नींव रखने के लिए प्रोत्साहित करते हुए श्री भौमिक ने कहा, मैं आप में से कई और डॉक्टर प्रोकर दासगुप्ता को देखना चाहता हूं और हम RSP में आपको सम्मानित करने और आपकी उपलब्धियों पर गर्व करने के लिए तत्पर हैं। प्रारंभ में श्री पी के सतपति ने स्वागत भाषण दिया। Ispat English medium school sector 20 की छात्रा सुश्री आराधना पटनायक ने कार्यक्रम का संचालन किया, जबकि सहायक प्रबंधक जनसंपर्क सुश्री पूजा रावत ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।